एक जेंडर को अगर बोला गया, तो उसका मतलब दूसरा भी होगा, तो बहुत बुला पतला आदमी, मतलब, he is a lean and thin, जिसे बोलते हो, उसी को बोलेंगे बैगा बोन्स, यानि हट्टी के अलावाँ, मांस नहीं है जिसमें, बैगा बोन्स, बैग और बोन्स, वह बहुत बुला पतला आदमी है, तो कीप दबॉल रोलिंग, यह important है, नोट कर लिजेगा, कई बार एक्जाम में आया है, तो कीप दबॉल रोलिंग, किसी कार्य या बातचीत को जारी रखना, या रखने की चेस्टा के लिए बोला जाता है, to keep the ball rolling, याद रखियेगा, तो कीप दबॉल रोलिंग, ठिक, इसका मतलब है, कि डू नॉट स्टाप, जैसे तो लोग बात कर रहे हैं, वहाँ हम अचानक से पहुँच गए, वो लोग रुख करके हमारी तरफ देख, तो मैं बोलूंगा, कि बही रुखिये मत, keep the ball rolling, आप cricket खेल रहे हो, हम आपको मना नहीं करेंगे, keep the ball rolling, जो काम उस पर्टिकुलर टाइम में, जैसे आप खाना बना रहे हैं, हम पहुच गए, संकोच के नाते आप रुख गया और आ करके हैंना, होता नहीं, hospitality के point of view से, no, मत करिये, हम बढ़े हैं, वेट करेंगे, keep the ball rolling, जो काम आप कर रहे हैं, उसे जारी रखिये, ये sense बताने के लिए, आप क्या बोलोगे, to keep the ball rolling, यहाँ पर ball roll नहीं किया जा रहा है, कहने का sense यह है, कि आप जो कारे कर रहे हैं, at a particular time, आप उसे जारी रखिये, right, don't stop playing, just keep the ball rolling, yeah, रुकिये मत, keep the ball rolling, मतलब, खेलते जाए, खेलना, जारी रखिये, ये बात है, कोई काम जारी रखना, जारी रखना मतलब, continue होगा, लगातार, करते जाए, continuous में translate किया जाएगा, चलिए, अभी आपका ये 10 हो गया है, आगे बढ़ते हैं, कर लिजे, इसके बाद हम का, इरेज करें, क्या आपने note कर लिया, आगे बढ़ें, चलिए, झाराएगा झाल्चार करें, चलिए, आपका ये इसकी बाहित्ता साफदों, क्या एंपने टीज़ग्यां मतलब, तो गुझ जा आपका ये जाएगागां आपका ये रगागां। अभी बाहिए अवाने कर विया रखना, क्या पाता है, आपका अपका, जिए चले आजये अपने लिखा बेगवा बोल्स to keep up the ball rolling on the ball एक यार्म लिखी नहीं on ball to be on the ball yes alert या चौकना रहना अभी वाग के प्रयोग देखेंगे साथ साथ लिखते चलिए बारहवा है तू थे वाव तूहब प्रयोग प्रयोग धिए चौकना सीबबाब आ अ भेश्स प्रयोग के प्रयोग विएเจյा प्रयोग याव विए ब्रयोग सक्सेस सफलता की राह में होना चले इरहवा है तू क्लाइब और जुम अन बैंड वैंड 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 को वैंड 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 अपरिं़ वैंड वैंड cause or moment ETC किसी प्रत्यक्ष सफल प्रत्यक्ष सफल व्यक्ति काराण आदी को समर्थन देना प्रत्यक्त है इसको इसकार कर देना है यह बहुत ही जरूरी है अगला है चवदहवा है चवदहवाँ एक्जाम के पॉइंट से तो इंपॉर्टन नहीं है बट अगर कोर्ट में रहे तो कोर्ट रूम ड्रामा में आप टिक ठाक करेंगे बोलेंगे व्यक्तिगत डेवलप्मेंट के लिए जरूरी है लिखवा दे रहा है जरूरी है कोर्ट एक्ट देवंत रूरी है A, N, N, S, to forbid the bands, to object to a marriage, to object to a marriage, किसी के विवाह पर आपत्ती जताना, ठिक? किसी के विवाह पंद्रहवा है, to bear, B, A, R, E, O, N, E, apostrophe, to bear once, hurt, H, E, A, R, T, दिल की बात कह देना, चलिए, on the ball, मतलब alert and चौकरना रहना, अगर आप सभी ने सरकस देखा है, तो जो क्लाउन होता है, वो ball पर roll करता है, न, धिरे-धिरे, वो कितना चौकरना रहता होगा, otherwise, अगर वो alert न रहे, तो गिर जाएगा, न, इसी तरह से, जब आपके सामने, हमारे सामने, यानि हम लोगों के सामने, ऐसी situation आए, कि भई, अपने दुस्मन से सावधान रहे, चौकरना रहे हमेशा, सावधानी, तब क्या होता है, अलग रहने के लिए बोलते हैं, वी, आप टी बाल, इफ, तू, वान तू, इसकेप यूरसेल्फ, रॉम इन आमी, कि दुस्मन से बचना चाहते हो, बॉल पे आजाईए, मतलब, चौकरना रहिए, ठीक, चले, लिख लिजिए, अब अगर मीनिंग लिख चुके हों आप सब, तो हम वाला section मिटाके, आगे बाक्य प्रयोग करवाएं, मीनिंग लिख चुके हैं, लगबख सभी लोग लिख होंगे, हम erase करके आगे बढ़ते हैं, चले, To have the ball at one's feet, मतलब सफलता है, अहमें होना, क्या होगा? अब यहाँ, यह जो फ्रेथ है, यह लिया गया है, फुटबाल का गेम देखते हैं, फुटबाल, तो जब नेट करीब हो, और कोई प्लेयर आपके आसपास न हो जपट्टा मारने के लिए, और गेद आपके पैरों के कदमों में है, तो यह लो, नेट के अंदर, बोल कर दोगे, व्यक्ती सफलता के बहुत करीब होता है, यू हैब बॉल एट योर फीट, आपका यह सेक्शन सुधर जाए, आपका सेलेक्शन कोई नहीं रोग सकता, आप सफलता की राह में हैं, इक्जैक्ले, तो यू आर, आर, I mean, you have, यहाँ है जैव का यूज होगा, you have the ball at your feet, have the ball at one's feet, मतलब सफलता की राह में हैं, to jump on the bandwagon, अब कोई सफल हो गया, लोग क्या बोलते हैं, पॉलिटिकल है यह, थोड़ा सा, यह वाला जो फ्रेज है, जो पॉलिटिक से आया हुआ है, जो प्रत्यासी जीत जाता है, उसके जीत की खुसी में, वो लोग भी सामिल हो जाते हैं, जनरली जो उनको वोट नहीं किया रहता है, समझ गया है, जो उनको सपोर्ट नहीं किया हुआ होता है, तब क्लाइम और जम्प आन दी बैंड वैगन, ठीक है, तब क्या करेंगे, यहाँ पर हमें यह पॉलिटिकल टर्म का है, ठीक, आगे बढ़ते हैं, He always jumps on the band wagon, मतलब वह हमेशा एक व्यक्ति है, जो हमेशा सफल व्यक्तियों को ही सपोर्ट करता है, That's his nature, He always, always jumps on the band wagon, अपने लोग होते हैं अपने society में, ठीक, अब क्या है, To Forbid the Bands, To Forbid the Bands, उन से मिसे क्या लेना देना, बस युहीं, कि यह एक फित्रत होता है, जो बढ़ती है अपने समाज में, ठीक, To Forbid the Bands, Object to a Marriage, किसी की साधी पर आपत्ती रखना, खास कर वो लोग आपत्ती करते हैं, जिनको खुद करनी होती है, ठीक, तो उन्हीं के लिए ये बनाया गया है, to forbid the bands, forbid, you are forbidden, कहते हैं नहीं, बाजा मत बजाओ, यह, ओ भई, forbid कर रहा है न, forbidden, forbid, बाजा मत बजाओ, ये साधी नहीं होगी, है न, यूपी बिहार की स्टाइल में, कट्टा फायर करता है, तब क्या करेगा, to forbid the bands, कि मुझे इस साधी से ये साधी नहीं हो सकती, हम अबजेक्शन, I object my lord, नहीं, ये साधी नहीं हो सकती, क्यों नहीं हो सकती, because I have objection to it, मुझे इस साधी से, strict objection है, one should not, one should not, forbid the bands, वह या साधी नहीं रोकनी चाहिए, ये बड़ा पुनीत काम होता है, बड़े भुजूर्ग कह गए हैं न, हो गया, to bear one's heart, मतलब दिल की बात कह देना, sometimes, आपकी जो feeling होती है, किसी के प्रती, ठीक है, वो भी, तो, रोहिद, should bear, his heart, before his friend क्या हम इसे erase करें एक मिनिट का टाइम लिए लिजे आप लोग क्या हुआ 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 है आल राइट आल राइट यह वी गो आगे बढ़ते हैं erase करें आप एक्जेम्पल करें तब तक हम शब्द लिक लेदे हैं यह बढ़िया है और आप वर्ट्स लिखेंगे तब तक हम उसको erase कर लेंगे आराम से टाइम मिलेगा तू स्ट्राइक अ बार्गेन क्या करेंगे तू यह कौन सा है 15 होक है 16 हुआ तू स्ट्राइक अ बार्गेन अ बार्गेन वर्ट्स लिखिये 17 17 है तू मेक दे बेस्ट अ बार्गेन तू मेक दे बेस्ट अ बार्गेन बार्गेन अ बार्गेन तू सेल वन अ बार्गेन अ बार्गेन अ बार्गेन अ बार्गेन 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 बहुत थी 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 फ्रेज है स्टार बना दिये हैं तू हैव अबास आइट ट्वेंटी तू हैव अबास आइट ठीक तो हमने फिर से पांच नोट कर लिये हैं देखते हैं एरेज कर दें इधर से आप लोग नोट कीजिए फ्रेज देखिए जो पहला आपने लिखा है तू स्ट्राइक अबार गेन का मतलब है तू कम तू अ दील मतलब सौदा पक्का करना तू सौदा पक्का करना तू स्ट्राइक अबार गेन ठीक सौदा पक्का हो गया तू स्ट्राइक अबार गेन स्ट्राइक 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 अबार गेन बार गेन मतलब दोनों के बीच में सौदा पक्का हो गया लिख चलिए इसका मतलब होता है भीचा तू मेक दे बेस्ट आफ बैड बार गेन अब यहाँ पर पैरडॉक्स में बात की गई है एक तो आपका बैड बार गेन है उसमें भी बेस्ट करना देखिए यह आप्टिमिजम के बारे में बात कर रहा है जीवन की बहुत बड़ी बात बोल दी गई है यहाँ पर ध्यान रखियेगा मैंने एक मूवी देखी थी दकोर हॉलिवड की मूवी थी उसमें कोर C-O-R-E One should watch it दकोर उसमें प्रित्वी का जो EM field है electromagnetic field जो हमें बचाता है जो हमारे mechanism चुकि हम भी biotic होते हुए भी electronic being है अगर हम उए electromagnet न मिले तो heartbeat जाएगा और वो चीद chronic है तुरंत या तो जलने लगेगी या फिर function करना बंद कर देगी ऐसा उस theory में बताया गया है फिल में तो ये लोग चुकि EM फिल्ड कब रुकेगी विज्ञान कहता है कि जब core घूमना बंद कर देगा millions of metrics of tons of iron liquid iron जब घूमते हैं तब generate होता है क्या EM field electromagnetic field तो उसे चलाने के लिए uranium, plutonium 249 के छोटे छोटे परमाणू बंबना कर जाके वहाँ बिस्फोर्ट करते हैं और आते समय कोर में फस जाते हैं वहाँ से जैसे तैसे निकला तो प्रसांत मार्यान ट्रेंच के बगल उपर आकर कि उसके बाद इधन नहीं है राडार भी काम नहीं कर रहा है जैसे तैसे तो वो जो नायक है फिल्म का वो कहता है कि चलो गनत है कम से कम जलके तो नहीं मरेंगे कोर में मरते तो जलके मरेंगे we have some plenty of time left to sense the life आखरी सांस लेने का वक्त है मौथ को देख सकता है अप्रोच कर सकती है तनब क्या होती है every aspect of life he made by saying this he made he made the best of a bad bargain मौत तो निशित है अगर संदेश नहीं पहुचा तो यहां ठंड से मरेंगे लेकिन कम से कम जलके तो नहीं मरेंगे ठंडी से मरना पानी में मरना कोर में बहुत बड़ी आग में जलके मरने से थोड़ा सही है ना चार-चार घूट पानी पिएगा फेफड़े प्पूला ना वो चीज है फोड़ा कम कस्ट दायक महुत होगी लेकिन जलके मरेगा तब वो बोल क्या रहा है कि कम से कम जलके तो नहीं चलो गनीमत है कम से कम जलके तो नहीं मरेंगे दुनिया को हमने लाइफ दे दी तो एक तो होता है गले पड़े को निभाना दुनिया यही समझती है गले पड़े को निभाना एक बुरी सिचुएशन में भी मुसीबत में भी मुसीबत में भी आशावादी बने रहना बने रहना इस प्रविर्त को इस टेंडेंसी के लिए लगेगा to make the best of a bad bargain इस प्रविर्त के लिए ही to make the best of a bad bargain यानि आप मुसीबत में हैं फिर भी आशावादी बने हुए हैं Optimism आप में है Example देख लेते हैं The Hero Made The Best of A Bad Bargain By saying That We are Not Going To Die In Fire Chalo After all Thank God We are not going to die After all We are not going to die in Fire Right This is a Ganimat This is a Ganimat This is a Bargain This is a Bargain Police and Chore Bargain Bargain Chore Chore Deta Kis Kis Dega Police Koi Bhi Vyak Tee Bacche Bhi Sararat Me Mata Pita Koi Chakma Dek Kis Mata Bacch Mata Making Full Out Of Something Sober Innocent Space Kis Sath A Perni Galti Pert Pardah ڈالتے Hain ये काम सब कर चुके होते हैं अब ये बताईए कि जो आपने डिसकाउंट कराया दुकानदार से भाईया इतने का वो आजकल वीडियो नहीं बनाते हैं लोग एक लड़की आई दुकानदार से पूछती भाईया इसेब कितने का दिया है 80 रुपए किलो अच्छा कल तो एक दुकानदार हमको 100 रुपए में एक दिया था तुमस्यम कैसे दे रहे हो तो भोला दीजिये मैं 100 रुपए 100 रुपए लेके एक सेब दिया ये लो ये ये होता है तुसेल दी बारगेन आल्सो 20 रुपए जो छूटने वाला था वो भी बेच दिया जो डिसकाउंट है फ्लैट 40 परसंट डिसकाउंट अब वो डिसकाउंट भी बेच दिया तो आपको मुर्ख बनाया ना चकमा दे गया तो चकमा देने के लिए तो सेल वन अ बारगेन मैंने रोहन को मुर्ख बनाया सिधा सिधा हिंदी नहीं बोलेंगे हम फ्रेज में बात करेंगे ताकि जब तक वो समझें तब तक हम सिविल लाइन हो ये होता है प्रभुद्ध तरीके से बात करना कि I am not selling bargain to you मैं आपको bargain नहीं बेच रहा हूं मतलब मैं आपको फूल नहीं बना रहा हूं मैं चक्मा नहीं दे रहा हूं हम अपनी विद्धता साबित नहीं कर रहे हैं इसका एक पहलू ये भी होगा आप जब interpretation करेंगे तो इसके कई माइने निकल के आते हैं ठीक, चलिए कमाई देना The thief सबसे ज़्यादा इसी का अधिकार रहता है बार्गेन बेचने का आई हमेशा रहती है फितरत में The thief sold the bargain to the police officer अबिया ये जो है इसका आप meaning लिख लिजिए काफी होगा आपको वाकी प्रयोग की जरूरत नहीं है Not fit to be touched with a barge pole मतलब लाठी और दंडे से भी चोचूने लायक न हो उसे आप क्या बोलते हैं अचूत Article 17 of the Indian Constitution क्या बोलता है वही प्रोवीजन है मैंने कहा था बड़ा sensitive है है ना अचूत जिसे आप अचूत बोलते हैं Constitution उसे कहता है We the people of India आपके साथ आप में उसमें कोई फर्क नहीं किया जिस विधी के द्वारा जिस विधी के अंतरगत हम सभी गवर्न हो रहे हैं उसका एक ही द्रिष्ट कोण है We the people of India nothing else No class चले To have a boss at इसका मतलब है किसी वस्तू के तो प्राप्त करने के लिए पहला प्रयास करना या करने की इच्छा रखना लिखिएगा To attempt To make An Attempt To Achieve Anything For The First Time यानि पहली बार प्रयास करना जैसे लोग कहते हैं कि हम आई इसका पहला प्रयास कर रहे हैं यह मेरा फस्ट अटेम्ट है या PCSJ APO का तो Whichever Your Target Is अगर आप उसके लिए पहली बार जाते हैं तो आप क्या करने हैं आपने किया First Attempt पहला प्रयास इजिट चले To have a boss at I haven't Had a boss At Legal Exams मैने आज तक कोई Legal exam एक बार भी नहीं दिया Right But I'm thinking about H.J.S. At times जब समय आएगा तो H.J.S. में एक बार बैठेंगे बस एक बार दूँगा मैं चले Erage करें All right I hope कि आप लोग नोट कर लिए होंगे अब हम आगे बढ़ते हैं हर आप कि एक इसाम हो डिए पार दूख है आप एक बार दूगा मैं उप कि आप एक आप आप अप आप दूख है okay all right pick off the basket right 21 P-I-C-K pick of the basket मतलब उत्तम सर्वस्रेस्ट अंग्रेजी में एक शब्द है best adjective superlative degree का 22nd है to bring to bay to bring to bay to surround the enemy the enemy दुस्मन को दुस्मन को घेरना दुस्मन को घेरना 23rd देखते हैं to keep to keep somebody at bay किसी को नजदी आने से रोकना राइट 24th क्या है 24th क्या है 24th क्या है 24th क्या है 21st है 24 Kunden to be at one's beats 27th person to be at one's beats Beats Pooja Paath Waale Sthaan Par Bona Right? Pachishma dekhte hain To tell one's beats To tell one's beats Mala Japana Chhabbeesma dekhte hain Space hai to note karte chalein To spill the beans To spill The Beans Matlab Gupt Sujana Dena A secret message Ab hum kahenge In ko aap keval note kar lije bas To bring He Wanted To Bring His Ine me At Bay Apnee dusman ko Kherna chahate thae Aiswa ka Pick of the basket Pick of the basket Ka matlab Kya hai best Vaakya Pryo ki Jarurat Nahi hai Aap Aap ko Kisii ko Kana hai Ki Voh best Hai Aapne Jorner To aap keha sakti hain He Is Ab kya karo ge The Pick Of The Basket Bas Ki Woh best Hai Pick of the basket Matlab Best To keep Somebody At bay Kisii ko Najdik Aane se Rokna Khas kar Dusman ko Thik Thik Hai To withhold Someone Thik Ye bhi Or To be At once Beards Pooja Bedi Sthal Par Ho Na Pandi Ji Hem Aapne Bedi Par Ho Tain Pooja Sthal Par Ho Tain To tell One's Beards Ram Naam Ki Malah Jap Tain Raho To tell One's Beards Malah Jap Nek Liyue Thik Kabhi Kabhi Lohg Bate Bolt Tain Na Ye Phla Admi Ke Marne Ki Malah Jap Tain Maut Ko Chah Tain Malah Jap Tain Wohan Aap Iska Use Kareng Ge To tell One's Beards To spill The Beans Matlab Gupt Suchana Rakhna If you spill The Beans You are in Danger Ager Aap Gupt Suchana Dedi Aap Tain Gup Subt Suchana Ka Aadhan Pradhaan Nahi Karna Chahi Chahi Aag Aag Abart Teh Arrange Karay Ya Aap Nek Lik Liyya Noted Okay Okay चले, अब हम आते हैं 27 पर तो बियर दी वर्ट आव मतलब मुख्य सहना 58 है तो बियर हार्ड अपान कडाई करना या सताना किसी को 29 तो बियर अचार्म्ड लाइट लाइट पाम तू पियर वे दर पाम मतलब विजाई होना तू विजाई होना ठीक तीसमा है तू पियर तू पियर अ चार्ड लाइप के बिना चोट या घायल हुए खत्रे से निकल आना राइट थर्टी फर्स्ट एक तीसमा है अ पियर गार्डेन अ पियर गार्डेन कोला हल का स्थान नोट कीजेगा पियर थर्स्ट पियर थर्स्ट पियर थर्स्ट पियर थर्स्ट लाइप इन हीज देन सेर को उसी की गुफा में चुनावती देना यह तो मुर्खता है सेंस वही है यह दोनों आपसे एक फ्रेज ही है एक दूसरे के पूरा खिंदी में कि सेर को उसकी माद में ललकारना पानी में मगर मच्छ से बैर करना और to bear the lion in his den गुफा में आके सेर को ललकारना कि जाओ, जो कर सकते हो, कर लो ओके ते तीसमा देखते हैं तो लूज वन्स बेरिंग तो लूज वन्स बेरिंग तीसा भतक जाना अब यहाँ पर दिसा direction का नहीं है दिसा मिल्स यहाँ पर हम दिसाओं के बारे में बात नहीं कर रहे हैं directions के बारे में बात नहीं कर रहे हैं दिसाओं होना पथ से विचलित होना व्यक्ति का जीवन की रह में हैं संदर्भ इसका जीवन की रह है to bear the burnt off मतलब मुख्य आक्रमण सहना अगर आप सभी ने बाहुबली फिल्म देखी तो वहाँ पर जो वो तीर होता है उसे जेलता है बाहुबली एक जगह पर अपने मामा कटपा को बचाने के लिए ना पूरे वो पीठ पे उसके पूरे तीर आ जाते हैं लग जाते हैं उसने क्या किया he bore the burnt off bear यहाँ पर मुख्य क्रिया है इसी का रूप परिवर्तन होगा इसी के रूप परिवर्तन से time and tense में आप इसका यूज करने में सफल होगे तो बाहु बली बोर ती burnt off arrows तीरो का मुख्य आक्रमण किसने जहला किसने चलिए हाट पान मतलब कडाई करना, सक्ती करना या सताना ही यूज जास नाट बिर हाट अपॉं अपॉं आप माता पिता को ले करके कह सकते हैं, they do not bear upon their children बहुत ज्यादा सक्ति नहीं करते हैं मातापित they are very liberal at times they do so ठीक to bear away the palm to win बिजय होना right in the last series previous series किसके अगेस्ट में हुई थी इंडिया की South Africa भारत बिजय हुआ था okay तो इंडिया इंडिया बोर अवे दपाम against South Africa South Africa in the bilateral series या cricket match तो मैंने cricket match का example नहीं दिया क्योंकि मैं oral mention कर चुका हूँ तो हमने direct examples करवाए हैं आपके ठीक तो आप इसे note करते चलें इंडिया बोर अवे अगेस्ट South Africa okay आप अपने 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 वकील के अगेस्ट भी कह सकते हो I will I will bear away the palm bear away my palm against you आपके खिलाफ मैं ही बिजय हूंगा future you should bear away the palm against him आपको उसके against भी जय होना चाहिए the way you want you can use it okay चले to bear a charmed life बिना चोट खाए या खायल हूए आप आप क्या कर सकते हैं हाँ बिना चोट खाये या घायल हूए निकल आना अभी कुछ तिन पहले एक खबर थी यहीं भर्मी जिले में आग लग गई थी दुर्गा पूजा पांडाल में तो जो लोग खायलों का तीन जिले में इलाज चल रहा है मुख्यमंत्री तक यह बात गई तो अभी जो लोग वहां से निकल गई safe बिना little bit hurt हुए आग से उनको क्या कहेंगे आप they bear a charmed life मतलब बिना चोट खाये निकल गया safe और जो बाल बाल बचेंगे उनको with a narrow margin with a narrow margin ये फ्रेज लगेगा he is capped with a narrow margin पस बाल बाल बचा है थोड़ा सा क्या करेंगे? some people in that incident some people in that incident bore a charmed life ठीक some people bore a bore a charmed life क्या करेंगे? to bear a charmed life मतलब बिना चोट खाये या घाये बच निकलना some people in that incident bore a charmed life ठीक okay अगे बढ़ते हैं अब bear garden मतलब kolahal का अस्थान आपको use करने की जरूरत ही नहीं आपको exemplary gratia में आपको उदाहराण इसका बनाना ही नहीं है जहां भी कुलाहल हो उसे अब क्या बोलेंगे beer garden oh it's a beer garden let's move on चलो यहां चलते हैं अब कहीं पर जहां आप हैं यहां लोग आकर सूर करना सुरू कर दे हैं तो भाहिया प्रहभिशान शूर्ट प्रहभिशान शूर्ट नट मेंगे इस प्रहइस अब यह गाडन बात समझ में आई श्म्दी से दें दो नट मेंग दों यहां प्रहभिशान इस प्रहइस अब यह गाडन I want silence आपना स्टड़ी, हम पढ़ रहे हैं, that's my, I mean, prejudice is attached to each and every individual in India, you have prejudice, और आप कह सकते हैं अशा, you have right to be disturbed, positive and negative, दुनो right होता है न, yeah, to bear the lion in his den, वाक्य प्रयोक की जरूरत है, सेर को उसकी माद में चुनोती देगा है, किस किसम का काम है, यह तो मुहावरे से इस पस्ठ है, और मगर को जा के पानी में, दाथ दिखाएगा, मुच्टेगा, मगर बोलेगा, वेलकम करेगा, यह यूट्यूब का वीडियो थोड़ी क्या न है, कि वो जो वाइल्ड कैट उठा लेती है न उससे, वो आता है छोटा सा वीडियो, है न, मैं भी सराफ़त से जीता मगर, उठा लेता है उसको, ठीक है, प्रेडेटर हैं दोनो, ठीक, तु लूज वन्स बीरिंग, दिसा विहीन होना, हम सोचते हैं, कि विलियम सेक्स्पियर की ट्रेजडी से भी, बहुत बड़ी ट्रेजडी है, दिसा विहीन होना, विलियम सेक्स्पियर, हैमलेट, रिगार्डेड अज दि मास्ट पीस, एस फार अज ट्रेजडी जानर is concerned, इंग्लिस लिट्रेचर, लेकिन इससे भी बड़ी ट्रेजडी हम मानते हैं, किस बात को, जब व्यक्ति, दिसा विहीन हो जाए, जीवन का सबसे बड़ा, जड़ी यही है, दिसा विहीन हो ना, not to be on track, as far as life is concerned, नहीं, चले, erase करें, I think, that's all for now, इसके आगे का हम, next class में देखेंगे, basics level पर आपने, 33 आज पढ़ा है, इनके वाक्य प्रयोग कीजिए, utilize कीजिए, maybe previous classes में, आप 40 words, idioms phrase के किये थे, तो on and average 35, आप ले करके चलिए, 40, ठीक, वो उतना cover हो जाएगा, तो, लगभग A series, B series, B series में थोड़े बहुत और हैं, इनको, और C series, अगली class जो होगी, B के remaining, and C का beginning phase, हम अगली class में complete करेंगे, a little bit faster, ठीक, तिल देन, have a good day, and जाएँ. अगले Jet झाएँ. P 어्सके बश् communities bell नो, how अगलe लो लो झाल झाल